नागपुर में जानलेवा नायलॉन मंजे की बिक्री और खरीदी पर रोक होने के बाद भी मार्केट में इसकी बिक्री धड़ल्ले से जारी है। पतंगबाजी भी शुरू हो गई है। बावजूद इसके संबंधितों के खिलाफ कार्रवाई नहीं हो रही थी।
ज्ञात हो कि पतंगबाजी करने वाले लोगों में पिछले कुछ वर्षों से नायलॉन मांझे को लेकर काफी क्रेज है, जिसके कारण दुर्घटना और कई लोगों को अपनी जान से हाथ धोना पड़ा है। इसी बात को देखते हुए इस संक्रांति पर्व पर नायलॉन मांझे के खिलाफ मनपा के घन कचरा व्यवस्थापन विभाग ने नोडल ऑफिसर डॉक्टर गजेंद्र महल्ले ने 2 दिसंबर को नायलॉन की खरीदी बिक्री पर रोक लगा दी है। जो भी नायलॉन मांझा बेचते हुए मिलेगा उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। उल्लेखनीय है कि राज्य के पर्यावरण विभाग की तरफ से 18 जून 2016 को पर्यावरण संरक्षण कानून 1986 की धारा 5 अंतर्गत नायलॉन मांझे के उपयोग पर रोक लगाई गई है। इसी बात के मद्देनजर अब नायलॉन खरीदी बिक्री एक अब पतंगबाजी करने वालों को बड़ी मुसीबत में डाल सकता है। VKBNews की भी जनता को सलाह है कि नायलॉन से होने वाले नुकसान और परेशानियों को देखते हुए इस बार नो नायलॉन इस बात को अपनाएं।